Hello and welcome friends, today we are going to learn how to auto fit your Excel column तो Excel की column को auto fit कैसे कैसे कर सकते हैं, इसी को सीखने वाले हम, तो चले स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले Excel open कर लिजिए, मेरे पास 2007 वर्जन है, मैं इसी को open कर लेता हूँ इसके बाद इस वाले column को हमें auto fit करना है, क्यों auto fit करना है, मैं आपको बताता हूँ यहां मैं लिखूंगा title employee ID, तो जैसे ही मैं employee ID लिखता हूँ, यह ID बाहर निकलाती है इस column से अब अगर auto fit करना है, तो यहां तो हमें इसको ऐसे with को चोड़ा करना होगा, और नहीं तो यहां पर double click करना होगा, तब यह auto fit होगा अगर माली जे फिर हमें लिखना है, कोई title जैसे name of employee, तो यह देखिए यह फिर बाहर निकल गया, फिर हमें यहां पर double click करना होगा, नहीं तो इसको खीच करके इधर लाना होगा इस जंजट से अगर आप छुटकारा पाना चाहते हैं, तो यह वीडियो ध्यान से देखिए, और इस वीडियो के end तक आपको यह definitely पता चल जाएगा, बहुत ही आसानी के साथ, कि यह काम कैसे हो सकता है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, सब चुपले sheet 1 जो के सामने देखने को आएगा, आपको लिखना है यहाँ पर sales, sales.entire column, entire की spelling होगी, entire column आ रहा है, आप इसको tap कर दीजिए, और आगे लिखिए, dot auto fit, auto fit, तो देखिए, यहाँ पर auto fit अपने आप आ रहा है, यहाँ देखिए, लिखावा है, auto fit, ठीक है, यह देख सकते हैं आप, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर click कर देंगे, ठीक है, double click कर दिया, अब इसको कुछ करना नहीं है, आपको आप इसको minimize कर दीजिए, आपको इसको minimize करना है, आईए, अब हम क्या करेंगे, यह वाला जो column है, यह थोड़ा चोटा column है, इसी में हम लिख के देखते हैं कि क् employee जो पहले मैं लिख रहा था employee id यह मैंने लिखा और जैसे enter करता हूँ यह देखिए यह अपने आप adjust हो जाता है अब मैं फिर लिखता हूँ name of employee तो जैसे ही मैं enter करूँगा यह अपने आप adjust हो जाएगा तो इस तरह का जादू यह हो सकता है इस वीडियो को जरूर देखिए अच्छे से और इस वीडियो को खुब शेयर कीजिए thank you for watching this video